पहली बार मैं इतनी जल्दी आ गया, शायद कलशनिकोव का असर है। इस देश की जनता का एक हिस्सा हमारे प्रधानमंत्री को ईश्वर की तरह पूजता है।
हमारा मोदी भगवान है।
तो मैंने सोचा उनका ईश्वर जिसे नमन करता है, मैं उन्हें उस इंसान के बारे में भी बताऊं। मराठा शब्द सुनकर आपको छत्रपति शिवाजी महाराज याद आते होंगे और अब बॉलीवुड की वजह से शायद बाजीराव और तानाजी भी। मगर मैं चाहता हूं कि अब से आपके जहन में एक और नाम भी आए, सिर्फ तब नहीं जब कोई मराठा कहे, बल्कि तब भी जब कोई साहस कहे, जब कोई ताकत कहे, जब कोई वीरता कहे, जब कोई फेमिनिज्म कहे, जब कोई रैशनैलिटी कहे, जब कोई विद्रोह कहे, जब कोई महानता कहे। मैं चाहता हूँ आपके जहन में नाम आए महात्मा Jyotiba Phule का। और मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, आइए जानते हैं। तारीख 11 अप्रैल अठारह सौ सत्ताईस, पुणे के एक माली के घर में एक लड़का पैदा होता है, नाम Jyotiba Phule. ये फूल बेचने वाला परिवार समाज में जातिवाद के कितने कांटों से घिरा है, ये Jyotiba Phule को समझ में आया अठारह सौ सैंतालीस में, जब उन्हें उनके ही एक ब्राह्मण प्रिय मित्र की शादी में जातिवाद का दंश झेलना पड़ा। जब वहाँ के उच्च वर्गों के लोगों ने कहा कि ये शूद्र लड़का हम ब्राह्मणों की शादी में कैसे शामिल हो सकता है। इस जातिवाद के कांटे से निपटने के लिए उस माली के बेटे ने शिक्षा के फूल उगाने शुरू किए। सबसे पहले उन्होंने अपनी पत्नी Savitribai Phule को एजुकेट किया। Jyotiba Phule थॉमस पेन की एक किताब द राइट्स ऑफ मैन से भी काफ़ी ज़्यादा प्रभावित थे। किसी स्त्री या फिर किसी इंसान को एजुकेशन मिलना उसे उसके ह्यूमन राइट्स मिलने जैसा ही है। अब चूंकि दुनिया भर की किताबें इंसानों ने ही लिखी हैं और उसमें भी एक खास किस्म की किताबें तो सिर्फ मर्दों ने ही लिखी हैं, तो उस खास किस्म की किताबों में ये विशेष ध्यान रखा गया कि महिलाओं को शिक्षा ना मिल पाए। जब महिलाओं को पता ही नहीं होगा कि उनके मानव अधिकार हैं क्या, तो उन्हें ये कैसे समझ में आएगा कि उनके अधिकार उनसे छीने जा रहे हैं। वुमेन और रिलीजन पर मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाई है, उसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एक जनवरी अठारह सौ अड़तालीस को फुले दंपत्ति ने पुणे में बुधवार पेठ के भेड़वाड़ा में लड़कियों के लिए पहला स्कूल ओपन किया। लड़कियों के लिए पहला स्कूल मतलब धर्म के हिसाब से लड़कियों को पढ़ने का अधिकार नहीं था। रिलीजन, अफसोस कि हम भारत में न जाने कितनी देवियों के नाम तो जानते हैं, मगर हम भारत की पहली महिला शिक्षिका Savitribai Phule को नहीं जानते। अठारह सौ इक्यावन तक फुले दंपत्ति ने ऐसे तीन स्कूल्स खोल लिए थे जहां लड़कियों को बहुत हाई क्वालिटी की एजुकेशन प्रोवाइड की जाती थी। मगर एक महिला, वो भी पिछड़े समाज की, खुद पढ़ ले और बाकी लड़कियों को भी पढ़ाए, ये उस समय के धर्म के ठेकेदारों और उन्हें फॉलो करने वाले अंधे समाज को रास नहीं आया, जैसा कि आज होता है। धार्मिक पाखंड और पुरुष सत्ता को दुनिया में और किसी चीज़ से इतना डर नहीं लगता जितना एक आज़ाद स्त्री से लगता है। Jyotiba Phule के पिताजी पर समाज के द्वारा दबाव बनाया गया कि आपका लड़का और उसकी पत्नी धर्म के खिलाफ जा रहे हैं। पिता ने उन्हें समझाया, Jyotiba Phule नहीं माने और पिताजी ने उन्हें घर से बाहर निकाल दिया। उस ज़माने में जब जाति प्रथा कुएं के पानी पर भी हावी थी, तब फुले दंपत्ति ने अपने घर में एक कुआं खुदवाया जिसका पानी बिना भेदभाव के सबके लिए था। 24 सितंबर 1873 को Jyotiba Phule ने satya shodhak samaj की नींव रखी, जिसका उद्देश्य लोगों को उनके अधिकारों के बारे में बताना और रैशनल बनाना था। इसका असर ये हुआ कि समाज के एक बड़े तबके ने नामकरण और शादी ब्याह जैसी चीज़ों के लिए पंडा पुरोहितों को बुलाना छोड़ दिया। तो धर्म के ठेकेदारों ने समाज को डराया कि बिना संस्कृत भाषा के आपकी प्रार्थना ईश्वर तक नहीं पहुंचेगी। तब Jyotiba Phule ने लोगों को समझाया कि जब तेलुगु, तमिल, कन्नड़ा और बंगाली में ईश्वर तक प्रार्थनाएं पहुंचती है तो फिर अपनी भाषा में ईश्वर तक प्रार्थनाएं क्यों नहीं पहुंचेगी। Jyotiba Phule ने जातिवाद के खिलाफ एक किताब भी लिखी जिसका नाम है gulamgiri. उस किताब में वो लिखते हैं, ब्राह्मण पंडा पुरोहित लोग अपना पेट पालने के लिए अपने पाखंडी ग्रंथों के माध्यम से जगह जगह बार बार अज्ञानी शूद्रों को ये उपदेश देते रहे, जिसकी वजह से उनके दिलो दिमाग में ब्राह्मणों के प्रति पूज्य बुद्धि उत्पन्न रही। इन लोगों को ब्राह्मणों ने उनके मन में जो ईश्वर के प्रति भावना थी वही भावना अपने प्रति समर्पित करने के लिए मजबूर किया। ये कोई मामूली अन्याय नहीं है, इसके लिए उन्हें ईश्वर को जवाब देना होगा। Jyotiba Phule कहते थे कि मंदिरों के देवी देवता ब्राह्मण और पुरोहितों का ढकोसला है। दुनिया बनाने वाला एक पत्थर विशेष या फिर एक खास जगह तक ही सीमित कैसे हो सकता है? जिस पत्थर से सड़क और मकान बनाए जाते हैं उसमें देवता कैसे हो सकता है? इसी बात को कबीरदास जी ने अपने अंदाज में कहा, कांकड़ पाथर जोड़ के मस्जिद लियो बनाए, ताचड़ मुल्ला बाग दे, क्या बहरा हुआ खुदाए। Jyotiba Phule बाल विवाह प्रथा के खिलाफ भी खूब लड़े और उन्होंने विधवा पुनर्विवाह के लिए भी काफ़ी काम किया। विधवा पुनर्विवाह मतलब धर्म के हिसाब से विधवा महिलाएं दूसरी शादी भी नहीं कर सकती थी। रिलीजन। Jyotiba Phule ने कहा कि जिस प्रकार बाल काटना नाई का धर्म नहीं धंधा है, कपड़े धोना धोबी का धर्म नहीं धंधा है, उसी प्रकार पूजा पाठ करना ब्राह्मणों का धर्म नहीं धंधा है। उन्होंने कहा कि अगर पत्थरों में मंत्रों के जरिए देवता आ सकते हैं तो फिर मंत्रों के जरिए किसी मुर्दा को भी जिंदा किया जा सकता है। इससे याद आया, पंजाब में क्रिश्चियन पास्टर बजिंदर सिंह ने एक फैमिली से अस्सी हज़ार रुपये लिए एक लड़की को जिंदा करने के लिए। वो सब ठीक है, मगर अस्सी हज़ार रुपये थोड़े कम नहीं है किसी को जिंदा करने के लिए। Jyotiba Phule ने कहा, ब्राह्मणवादी अपनी घृणित सोच के कारण मैला खाने वाली गाय का पेशाब पीकर पवित्र होते हैं, मगर शूद्र के हाथ का साफ सुथरा पानी नहीं पीते। सोक्रेटिस और गैलीलियो की तरह इन्हें भी धार्मिक कट्टरवादियों ने मारने की कोशिश की, मगर जो दो लोग इनका असैसिनेशन करने आए वो इनकी बातें सुनकर इन्हीं के सपोर्टर हो गए। कितने शर्म की बात है कि हमारा समाज बाल गंगाधर तिलक को तो जानता है, मगर Jyotiba Phule को नहीं जानता। बाल गंगाधर तिलक वही हैं जो कहते थे कि केवल उन्हीं जातियों को स्कूल में प्रवेश मिलना चाहिए जिन्हें प्रकृति ने इस लायक बनाया है, मतलब सिर्फ उच्च जातियों को। उन्होंने ये भी कहा कि सभी जातियों को अपनी जाति का काम ही करना चाहिए। धर्म किस तरह किसी की बुद्धि भ्रष्ट कर सकता है ये आप देख सकते हैं, जबकि ये Jyotiba Phule के समकालीन ही थे।
ये वही बाल गंगाधर तिलक ही जिन्होंने महिलाओं को शिक्षा प्रदान करने का भी काफ़ी विरोध किया। ये कहते थे कि महिलाएं कमज़ोर हैं, स्त्री से ही निकला हुआ पुरुष कैसे स्त्री को ही कमज़ोर कह देता है, मुझे समझ नहीं आता। ये कहते थे कि महिलाओं का काम कुल को आगे बढ़ाना है, अगर उन्हें आधुनिक शिक्षा दी जाएगी तो वो और परेशान हो जाएगी, क्योंकि आधुनिक शिक्षा को समझना उनकी बुद्धि से बाहर है। एंड्रयू टेट जैसे लोग तो बच्चे हैं वर्तमान के, आप कुछ दिन तो गुजारिए इतिहास में हिंदुस्तान के। छत्रपति शिवाजी महाराज को फॉलो करने का नाटक करने वाले लोग आते ही होंगे कमेंट सेक्शन में मुझे और Jyotiba Phule को गाली देने, मगर मैं उन्हें बता दूं कि वो Jyotiba Phule ही थे जिन्होंने रायगढ़ जाकर छत्रपति शिवाजी महाराज की गुमनाम समाधि को खोजा और उसकी मरम्मत करवाई। इतिहास के कुछ पन्नों पर वक्त के पहिए से धूल लग जाती है और ये हमारा काम है कि हम वो धूल साफ करके उस महानता को पुनर्जीवित करें, जिससे आने वाली पीढ़ियों तक सिर्फ संस्कृति, धर्म और पाखंड ही ना पहुंचे, बल्कि उन्हें यह भी पता चले कि उनके पुरखों से विरासत में उन्हें बहुत सारा उजाला, हौसला और अंधकार से लड़ने का जिगरा भी मिला है। आखिरी में Jyotiba Phule की ये फेमस लाइंस जो कि मुझे भी बहुत पसंद है। विद्या बिना मति गई, मति बिना गति गई, गति बिना वित्त गया, वित्त बिना शूद्र चरमराए। एक अविद्या ने कितने अन्याय किए। 28 नवंबर 1890, तिरसठ साल की उम्र में Jyotiba Phule की मृत्यु हुई और उसके एक साल बाद अठारह सौ इक्यानवे को एक महापुरुष का जन्म हुआ, जिसने Jyotiba Phule को अपने तीन गुरुओं में से एक गुरु माना। किस महापुरुष का जन्म हुआ था अठारह सौ इक्यानवे को? मुझे कमेंट सेक्शन में उस महापुरुष का नाम बताओ। चलो एक हिंट देता हूँ।
इतना ही पानी पिया था मेरे ग्रैंडफादर ने मंदिर के कुएं से। रीढ़ की हड्डी तोड़ दी उनकी।
आई होप कि Jyotiba Phule की कहानी से आपकी ज़िंदगी में भी क्रांति की ज्योति और समानता के फूल खिलेंगे। और भी ऐसी फॉरगॉटन हीरोज़ का नाम मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ और ये भी बताओ कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो वीडियो को। हमें कलश निकाव से बड़ी माँ पर जाना है ना।